Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Blouse se Blouse के Nap लेके Blouse ki cutting सीखने वाले हैं। तो इसके लिए मेरे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे कि हमें एक बार Blouse को नाप करके Blouse ki cutting बता दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अस्तर वाले Blouse के साथ में हम लोग Blouse se Nap लेके कटिंग सीखेंगे। तो चलो यहाँ पर सबसे पहले अस्तर की कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम अपने अस्तर को इस तरह से पूरा फैला के रखेंगे और यहाँ पर ए डबल फोल्ड करके रखना है। एक अस्तर के भाग को हम छोटा करेंगे और एक अस्तर के भाग को बड़ा करेंगे। तो इस तरह से हमने इसको छोटा बड़ा करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम अपने Blouse को लेंगे, जिस भी Blouse के नाप का Blouse बनाना है। तो यहाँ पर हमने इस Blouse को रखा, देखेंगे कितना तैयार है। तो ये हमारा पूरा चौदह इंच की लेंथ है इसकी, यानी कि हमको तैयार इसको चौदह इंच रखना है। तो यहाँ पर हम एक इंच प्लस करके लेंगे जो बैक पार्ट है, तो हम यहाँ पर पंद्रह इंच लेंगे। तो इस, इस तरह में आ नहीं रहा था तो हम इसको दूसरी साइड को फोल्ड करके रखेंगे, ऐसे में हमारा फैब्रिक आ जाएगा। तो ये हमने पूरा पंद्रह इंच लिया हुआ है, देख सकते हो। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड हमें बेल्ट के साथ में Blouse बनाना है, तो इसलिए हमने डेढ़ इंच प्लस करके लिया है। अगर बेल्ट वाला नहीं है तो आप एक इंच प्लस करके लीजिएगा। अब हमको इस तरह से फोल्ड कर देना है और फोल्डेड साइड को अपनी साइड को रखना है, खुले भाग को दूसरी साइड को। और बस यहाँ पर अब हम कपड़े के बंद भाग से डेढ़ ढाई इंच पर गले के लिए निशान लगाएंगे। तो आप ढाई इंच पर गले के लिए निशान लगा लीजिएगा। बस ये ध्यान रखना है, अगर बहुत कम मतलब है ले वो क्या जैसे कमर आपकी बहुत कम है, वो सीना कम है, तब आपको दो इंच लेना है, नहीं तो फिर आपको ढाई इंच पर ही निशान लगाना है। अब इसके बाद लेंथ आपको नाप लेनी है इस तरह से जैसे मैंने नापा। अब जो भी आपका लेंथ निकल के आया है गले की, तो उसमें से हाफ इंच प्लस करके लेना। मुझे यहाँ पर छः इंच तैयार रखना है, तो हमने यहाँ पर साढ़े छः इंच की लाइन खींच दी है। और बस इधर साइड के एक बॉक्स बनाएंगे, हाफ इंच पर निशान लगाएंगे और गोलाई कर लेंगे। तो ये हमारे गले के भी निशान कंप्लीट हो गए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम शोल्डर के लिए निशान डालेंगे। तो कपड़े के बंद भाग से हम पाँच इंच लेंगे शोल्डर के लिए। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पाँच इंच पर पॉइंट डाला। अब उसी से नीचे की साइड आर्म होल लेंगे साढ़े छः इंच। ये हमने साढ़े छः इंच की एक लाइन खींच दी है। इसके बाद इधर साइड को एक लाइन ले जाएंगे, तो ये हमारा जाएगा जो भी हमारा सीने का साइज होगा। तो इस तरह से Blouse को रखना है। रखने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह से नापना है। आगे का भाग हमने पूरा नाप लिया, पूरी गोलाई नहीं, सिर्फ आधा नापना है, मतलब इस तरह से। तो ये हमारा अठारह इंच आया और यहाँ पर हमारा आ रहा है पंद्रह इंच, यानी कि सीना हमारा है अठारह इंच का और कमर है हमारी पंद्रह, यानी कि उसका डबल करेंगे तो कमर तीस की होगी और सीना हमारा छत्तीस का होगा। तो बस यहाँ पर आपको क्या करना है, उसका आधा करके लेना है। जैसे अठारह हमारा आया तो अठारह का आधा करेंगे तो नौ इंच आएगा। अब नौ इंच पर हम यहाँ पर बंद भाग से इस तरह से आगे की साइड लाइन खींच देंगे।
और बस यहाँ पर डेढ़ इंच अंदर की साइड पॉइंट लगाएंगे और यहाँ पर हाफ इंच अंदर की साइड और यहाँ पर अपने आर्म होल पे गोलाई कर लेंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ पर अपने आर्म होल पे गोलाई कर लिया है। और देखो यहाँ पर जो अंदर की साइड हम गोलाई कर रहे हैं ये सिर्फ हमारे फ्रंट पार्ट में कट होगा, बाकी हमारा बैक पार्ट में कट होगा, ठीक है। इस तरह से ये हमने यहाँ पर गोलाई कर लिया है। इसके बाद आगे की साइड हम यहाँ पर दो इंच प्लस करके लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया है मार्जिन के लिए। सेम इसी तरह से कमर का निशान डालेंगे। तो कमर हमारी है थी यहाँ पर पंद्रह इंच, तो यहाँ पर पंद्रह का आधा करेंगे साढ़े सात आएगा। साढ़े सात इंच पर निशान लगाए। इसके बाद यहाँ पर दो इंच मार्जिन ले लिया है और बस इस तरह से यहाँ पर लाइन खींच देना है सीने वाले निशान से कमर वाले निशान को मिलाते हुए। हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। इसके बाद यहाँ पर हम बेल्ट के लिए निशान डालेंगे। तो यहाँ पर हमारा चौदह इंच का blouse तैयार रखना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर साढ़े बारह इंच पर अपने बेल्ट के लिए निशान डाल देंगे। ये हमने साढ़े बारह इंच पर निशान डाला। इसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड हमारा चार इंच बच रहा है, तो एक इंच इधर साइड कम करके निशान डालना है और इन दोनों निशानों को मिलाते हुए ऐसे एक लाइन खींच देनी है और बस यहाँ पर हल्का सा गोलाई कर लेंगे। तो ये हमारी बेल्ट में गोलाई हो चुकी है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें बस्ट पॉइंट का नाप डालना है। तो यहाँ पर हम साढ़े नौ इंच ऊपर से इस तरह से पॉइंट डालेंगे। अब उसी पॉइंट से हम डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए चारों टक्स डाल देंगे। तो जो हमने बस्ट पॉइंट का नाप डाला है उसी पॉइंट से डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए पॉइंट डालना है आपको, ठीक है। तो ये हमारे चार टक्स डालेंगे, एक तो हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी की साइड और एक हमारी नीचे की साइड और एक हमारी फिटिंग साइड और इसके बाद एक हमारा आर्म होल साइड। तो बस इस तरह से ये हमने चारों पॉइंट डाल दिया और ऐसे डालने के बाद अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखो ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। लेकिन मैं यहाँ पर आपको तुरंत स्लीव्स की भी नाप यहीं पर लगा के दिखा देती हूँ। तो यहाँ से हमारी स्लीव्स निकलेगी। तो स्लीव्स कैसे निकालना है, तो सबसे पहले यहाँ पर हम अपनी स्लीव्स को blouse se Nap लेंगे। जैसे कि blouse se Nap लेके मैं आपको बता रही हूँ कटिंग। तो यहाँ पर हमने blouse की लेंथ इस तरह से नापनी है, तो जितनी भी आएगी वो पहले आपको देख लेना है। तो हमें इसको तैयार रखना है चार, चार इंच की स्लीव्स और इसका बॉटम यानी कि जो हमारा फिटिंग होगा वो भी हम साथ में नाप लेंगे। तो यहाँ पर साढ़े छः इंच फिटिंग है और लेंथ हमारी है चार इंच की। तो अब चार इंच की है तो हाफ इंच प्लस करके यहाँ पे लेना है, यानी कि साढ़े चार इंच। तो इसको अच्छे से पूरा बराबर से रखना है। आगे की साइड अगर बराबर नहीं है तो इसको हम पहले बराबर करने के लिए एक लाइन खींच देंगे। ये हमने यहाँ पर लाइन खींच दिया। अब उसी लाइन से हम इधर साइड को साढ़े चार इंच पर एक पॉइंट डालेंगे। देखो चार इंच की तैयार रखनी तो हमने हाफ इंच प्लस करके लेना है, ठीक है। और बस वहीं से इधर साइड को हम एक लाइन खींचेंगे। ये हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा जाके। तो ये लाइन हमारी लानी है, जैसे हमने फिटिंग डाली थी नौ इंच की तो हाफ इंच यहाँ पर प्लस करके लेना है साढ़े नौ इंच। और बस इस तरह से एक बॉक्स बनाना है। अब अंदर की साइड हम यहाँ पर दो इंच पर एक निशान लगाएंगे।
उसी वाली लाइन से। और बस यहाँ पर इस तरह से हम यहाँ पर लाइन खींच देंगे। जो हमने फिटिंग पॉइंट डाला है उस पॉइंट से ऐसे लाइन खींचनी है और यहाँ पर अपने स्लीव्स का शेप दे देना है, इस आकार का शेप देंगे। तो ये हमने यहाँ पर इस आकार का शेप दे दिया। इसके बाद आगे की साइड बॉटम का नाप डालना है। तो जो भी आपका बॉटम है यहाँ पर हमने जैसे नापा साढ़े छः इंच, तो हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगाया और डेढ़ इंच यहाँ पर मार्जिन ले लेना है। तो स्लीव्स में आप डेढ़ इंच ले लीजिएगा, इनफ है। और बस यहाँ पर इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो अब ये हमारा देख सकते हो स्लीव्स का भी पैटर्न ड्रॉ हो चुका है और हमारे फिट पूरे blouse का। अब हमने जैसे यहाँ पर निशान लगाया है ना, सेम ऐसे ही बाहर वाले निशान से सारी कटिंग कंप्लीट करेंगे। तो अभी हम सिर्फ अपने blouse की कटिंग कर रहे हैं। इस तरह से हमने कटिंग करा और जो हमारा बैक पार्ट उसको बाहर निकाल देना है, फ्रंट पार्ट को फिर से ऐसे रखना है। अब ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हाफ इंच जो अंदर की साइड डाउन किया है इसे कट करना है। तो बस इसको बराबर से कट कर लेंगे। तो ये वाली कटिंग करने से हमारे blouse में जो फ्रंट पार्ट होता है ना वहाँ पर झोल नहीं आता है, तो इसलिए हम यहाँ पर अपने फ्रंट पार्ट में छांट लगाते हैं, ठीक है। बैक पार्ट को निकालने के बाद इसका ध्यान रखना है। तो अब ये हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है। इसके बाद जैसे हमने इधर साइड निशान लगाया है सेम ऐसे ही सारे टक्स हम इधर साइड डालेंगे। तो बस इन्हीं को छाप लेंगे। तो थोड़ा सा चाक को डार्क करके लगाइएगा जिससे कि दूसरी साइड छप जाए, वरना आप सेम मेज़रमेंट लेते हुए इधर साइड भी निशान लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हमने यहाँ पर इस तरह से छाप लिया है, हल्का हल्का सा निशान आ जाएगा, उसी के ऊपर आपको डार्क कर देना है चाक से। तो हम इस तरह से यहाँ पर इसको डार्क कर लेते हैं। तो इस तरह से ये हमने यहाँ डार्क किया और बिल्कुल सेंटर से एक लाइन खींच दी है। तो फ्रंट पार्ट का हमारा काम कंप्लीट हो गया है। अब हम ले लेंगे अपना बैक पार्ट। अब बैक पार्ट लेने के बाद इसको ऐसे ही रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर हम अपने पहले सबसे पहले बैक पार्ट के गले की लेंथ लेंगे। तो ऐसे बराबर से रखना है इसको अच्छे से फैला के पूरा blouse को। और बैक पार्ट की लेंथ गले की देखनी है तो ये हमें तैयार रखना है साढ़े दस इंच। तो गला हमारा तैयार रहेगा साढ़े दस इंच का, तो हम यहाँ पर हाफ इंच प्लस करके इसकी लेंथ लेंगे, यानी कि ग्यारह इंच लेंगे। तो बराबर से इसको ऐसे रखना है तो और इसकी लेंथ लेंगे तो ऊपर से इंची टेप रखेंगे। अब हमको इसकी लेंथ बढ़ानी है ग्यारह इंच की। तो देखो वहाँ पर तो गला डिज़ाइन में है, लेकिन यहाँ पर हमको गला गोल बनाना है पाइपिंग वाला, इसलिए हम यहाँ पर इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, लेकिन थोड़ा सा डीप में रखना है। तो अंदर की साइड हम तीन इंच पूरा लेंगे इसकी लंबाई, वरना हम ढाई इंच लेते, लेकिन यहाँ पर थोड़ा डीप रखना है तो हमने तीन इंच लिया और अंदर की साइड इस तरह से एक लाइन खींचा और हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाना है और यहाँ पर ऐसे गोलाई कर लेना है। तो ये हमारा गला हल्का सा डीप हो जाएगा। ऐसे ही इसकी कटिंग कर देनी है जैसे हमने यहाँ पर निशान ड्रॉ किया हुआ है। तो ये हो गया हमारा बैक पार्ट, ठीक है।
अब इतना करने के बाद यहाँ पर हमको क्या करना है, अपने टक्स लगाने, यानी कि जो हमारे बैक पार्ट में डॉट लगते हैं तो बंद भाग से मतलब सेंटर से हम चार इंच लेंगे और दोनों साइड निशान लगा देंगे और ऊपर की साइड भी हम चार इंच लेंगे दोनों डॉट पे। तो बस इस तरह से ऊपर की साइड चार इंच लेना है, साइड साइड से चार इंच लेना है सेंटर से, और ये हमारे डॉट हो गए। तो बैक पार्ट का भी हमारा काम कंप्लीट हो गया है। अब जो हमारा गले के पास से कपड़ा निकला हुआ है, यहाँ से हम अपनी हुक पट्टी और आई पट्टी निकाल लेंगे। तो बस इस तरह से रखना है। रखने के बाद यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेना है, दो पट्टियाँ यहाँ से निकाल लेंगे। तो ऐसे हमने यहाँ पर अपनी पट्टियाँ कट कर ली हैं, देख सकते हो। अब इसके बाद यहाँ पर जो हमने अपनी स्लीव्स का पैटर्न ड्रॉ किया हुआ था, तो जैसे हमने यहाँ पर पैटर्न ड्रॉ किया है वैसे ही अपने स्लीव्स की भी कटिंग कर लेंगे। तो बस बराबर से इसकी कटिंग कर देनी है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर अपनी स्लीव्स की भी कटिंग कर ली है। अब इतना करने के बाद इसको पूरा ओपन करके ऐसे रखेंगे। ये हमने रखा। रखने के बाद यहाँ पर एक साइड हमें हाफ इंच अंदर की साइड को डाउन करना है। तो बस ऐसे रखना है और हल्की सी गोलाई करना है एक साइड, हाफ इंच के लगभग अंदर की साइड, और यहाँ पर ऐसे ही कटिंग कर देना है। तो ये हमने यहाँ पर कट कर लिया है। तो ये हो गई हमारी स्लीव्स की कटिंग भी। यहाँ पर आपको अंदर की साइड एक निशान डाल देना है, जिससे कि आपको पता चले कि ये हमारा सीधा साइड है, यानी कि एक साइड का है, तो हमारी स्लीव्स गलत नहीं लगेगी। तो इस तरह से ये हमने अपने अस्तर के फैब्रिक की कटिंग कर लिया है। अब मेन फैब्रिक की कटिंग करेंगे। तो देखो मेन फैब्रिक में हम उल्टे साइड में अपने सारे अस्तर वाले फैब्रिक इस तरह से बिछा के रख देंगे। और रखने के बाद यहाँ पर अब देखो हमारा सीधा साइड नीचे की साइड है, उल्टा साइड ऊपर की साइड है। अब हम हर जगह से हाफ इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हुए कटिंग कर लेंगे। यहाँ बीच से हम पाइपिंग के लिए और एक पट्टियाँ निकाल लेंगे। तो बस इसकी सारी कटिंग कर लेते हैं। तो देख सकते हो ये हमने सारी कटिंग कर ली है। अब यहाँ से जैसे छोटे-छोटे से जो पीस हमारे साइड साइड से निकले हुए हैं, वहाँ से हम अपनी डोरी के लिए लटकन वगैरह कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये रही हमारी अस्तर वाले ब्लाउज़ की blouse se Nap लेके कैसे कटिंग करनी होती है, इसका रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा आ रहा था, तो मैंने आप लोगों को इसकी वीडियो बना के दे दी है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।